जैसा कि लास्ट पार्ट में हमने देखा कि ग्रैंड मास्टर सभी को अब सजा दे देते हैं और सभी बच्चों को पत्थरों से भरा बैग उठाकर शहर के दस चक्कर मारने थे। अब सब ऐसा करना शुरू करते हैं और क्योंकि उनका बैग बहुत ज़्यादा भारी था, इसलिए बीच में ही सब बहुत थकने लगते हैं। मिस्टर दाई और तांग शान उनमें सबसे ताकतवर थे, इसीलिए वो कमज़ोर ऑस्कर और निंग रोंग रोंग के बैग से कुछ पत्थर निकालकर अपने बैग में डाल लेते हैं, लेकिन फिर भी कुछ दूर चलने पर उन्हें थकान होने लगती है। बीच बीच में ग्रैंड मास्टर ने उनके लिए एनर्जी को रेस्टोर करने वाले वाटर की भी सप्लाई कर रखी थी, लेकिन फिर भी ये कमज़ोर पड़ रहे थे। वो सब ऑस्कर का फ्लाइंग सॉसेज भी यूज़ नहीं कर सकते थे, क्योंकि ग्रैंड मास्टर ने उनकी सोल पार यूज़ करने से मना किया था। अब सब चलते चलते बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, लेकिन ग्रैंड मास्टर की दी हुई पनिशमेंट को वो बीच में नहीं छोड़ सकते थे। अब उनको चलते हुए बहुत देर हो जाती है, लेकिन तभी वहाँ दूसरे स्कूल के वही बच्चे आ जाते हैं। उन्होंने ये प्लान बनाया था कि ये लोग क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गए हैं, इसलिए ये लोग अब लड़ नहीं पाएँगे और हम इन्हें पीट डालेंगे। वो लोग मोटू को पकड़ लेते हैं और उसके ऊपर पैर रख देते हैं और फिर अब तैंगशैंग को फाइट के लिए चुनौती देते हैं। हालाँकि तैंगशैंग बहुत ज़्यादा थक गया था, लेकिन अब भी वो इतना शक्तिशाली तो था कि वो अकेले ही इन सबको मार गिराता है और फिर सब उनके बहुत मज़े लेते हैं। इसके बाद वो पनिशमेंट को कंटिन्यू करते हैं। तैंग शैंग सबसे ज़्यादा रॉक्स लेकर चल रहा था, इसीलिए उसकी स्पीड भी स्लो हो गई थी और जब सबके राउंड्स पूरे हो गए थे, तब उसके दो राउंड्स बचे हुए थे। तैंग शैंग पिछले जन्म में अकेला था, यानी उसका कोई दोस्त नहीं था, लेकिन इस जन्म में उसके साथ इतने सारे दोस्त हैं और इस बात को सोचकर वो बहुत ज़्यादा खुश होता है और वो समझ जाता है कि ग्रैंड मास्टर दोस्ती की ताकत को समझाने के लिए हमें ये पनिशमेंट दे रहे हैं। अब तैंग शैंग बचे हुए उन दो राउंड्स को पूरा करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन थकान के मारे वो अब वहीं गिर जाता है और बाकी सब भी थकान से बेहोश हो जाते हैं। अब जब उनकी आँख खुलती है तो वो सब अपने अपने कमरे में पाते हैं और वो एक हॉट बाथ टब में थे, जिसके अंदर कई सारी जड़ी बूटियाँ थीं। ये सब ग्रैंड मास्टर ने ही अरेंज किया था और अब ग्रैंड मास्टर उन सभी को डिनर करने के लिए बुलाता है और डिनर पर उन्हें बहुत पौष्टिक खाना खिलाता है और सब खाना खाकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि आज उन्होंने बहुत ज़्यादा इंटेंस ट्रेनिंग कर ली थी। अब खाना खाने के बाद वो सब सोने चले जाते हैं और अगले दिन की सुबह फिर से सभी बच्चों को ग्राउंड में बुलाया जाता है और तैंग शैंग के जो दो राउंड बचे थे, ग्रैंड मास्टर उसे वो लगाने को कहते हैं, जिस पर अब सभी बच्चे उसके साथ राउंड लगाने चले जाते हैं और अब ऐसे ही वो लोग अपनी आज की भी ट्रेनिंग करते हैं। इस बीच तैंग शैंग अपने हिडन सीक्रेट वेपन्स का भी बिज़नेस चालू कर रखा था और कई सारा मुनाफा कमाता है और ऐसा करते करते तीन महीने बीत जाते हैं। उसने बहुत सारे अलग अलग तरह के सीक्रेट वेपन्स बना लिए थे और वो इन सभी को अपने दोस्तों को भी देने का डिसाइड करता है। वहीं फिर तभी ऑस्कर और तैंग शान जब कमरे में बैठे होते हैं, वहाँ मोटू आता है और मोटू को किसी ने बहुत बुरी तरह से पीट रखा था वो बताता है कि उसे एक लड़की पसंद आ गई थी और वो उसको पटाने लगा था, लेकिन जब वो उस लड़की का पीछा करते करते उसे इम्प्रेस कर रहा था, तब एक गुंडा वहां आ गया और उसने उस लड़की पर अटैक करना चाहा। मैंने लड़की को तो भगा दिया, लेकिन जब हम दोनों की फाइट शुरू हुई तो गुंडे ने मुझे बहुत बुरी तरह पीट डाला। वो गुंडा असल में फोर स्पिरिट रिंग्स प्राप्त कर चुका था और वो एक बदनाम अय्याश गुंडा है जो लड़कियों को किडनैप करके उनके साथ जबरदस्ती किया करता था। सब लोग उससे बहुत ज्यादा तंग आ चुके थे और उसका नाम बूले है। अब टैंग शैंग और बाकी सब लड़के उसको पकड़ने का डिसाइड करते हैं क्योंकि उसने उनके दोस्त मोटू को भी मारा था। अब जब वो उसको पकड़ने जा रहे होते हैं तब उन्हें वहां जीवू भी दिखती है। अब जीवू उनके साथ चलती है और वो शहर में उसे ढूंढने लगते हैं, लेकिन उन्हें वहां कोई नहीं मिलता। अब वो एक प्लान बनाते हैं और प्लान को फॉलो करते हुए जीवू सुनसान गलियों में अकेली चलती है। उसकी सुंदरता को देखकर बूले वहां आ जाता है। जीवू नाटक करते हुए उससे कैंडी मांगती है, जिस पर बूले उसे अंधेरी गली में बहाना मारकर ले जाता है और वहां उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी जीवू उस पर अटैक कर देती है और वो अपनी स्पिरिट रिंग का यूज करते हुए उस पर वार करने लगती है। जीवू की स्पेशल एबिलिटी उसकी स्पीड थी और वो उसे इतनी तेजी से पीटने लगती है कि बूले को बचने का मौका ही नहीं मिलता और बूले की अब सारी हड्डी पसली टूट जाती है। उसको कई सारे क्रैक्स आ जाते हैं और अब वो तीन महीने तक रिकवर होने की हालत में नहीं होता। अब श्रेक स्कूल के वो बच्चे बहुत हंसते हैं क्योंकि अभी-अभी उन्होंने एक बहुत बड़े गुंडे को मार गिराया था, लेकिन अभी भी तांगशांग को इसमें कुछ कमी लगती है। वो फिर बूले को उठाकर इस शहर के सबसे बड़ी बिल्डिंग के ऊपर टांग आता है और उसके गले में एक बोर्ड भी टांग देता है जिसके अंदर ये लिखा था कि मैं बहुत बड़ा चोर हूँ और मैंने कई सारी लड़कियों के साथ गलत किया है। अब उसको लटकता देख उसके दो दोस्त भी देख लेते हैं और अपनी सोल पार का यूज करते हुए उसे वहां से उतारते हैं और उससे पूछते हैं कि ये हालत तुम्हारी किसने की। उसकी सारी हड्डी टूटी हुई थी और वो हिलने डुलने की पोजीशन में भी नहीं था, जिस पर बूले उन्हें सब बता देता है और अब वो सब उन लड़कों से रिवेंज लेने का डिसाइड करते हैं। वहीं स्कूल के अंदर ग्रैंड मास्टर और डीन बात कर रहे होते हैं, जिसमें डीन ये बताता है कि अब स्कूल का बजट बिगड़ रहा है क्योंकि ग्रैंड मास्टर अब बहुत ज्यादा खाना खिला रहा था और उनको वैसी ट्रेनिंग करा रहा था जिसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स खरीदने की जरूरत होती है। अब इस पर ग्रैंड मास्टर दीन को चिंता ना करने के लिए कहता है और बताता है कि उसको बजट की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उसने पहले से ही इस बारे में सोच रखा है और अब ग्रैंड मास्टर के पास जो प्लान है उससे उनको पैसे की कोई कमी नहीं होगी। अब वो सब बच्चों को ग्राउंड में बुलाता है और सबको फिर सोल एरिना के बारे में फिर से बताता है और अब वहां जाकर लड़ाई करने और कंपटीशन जीतने को कहता है। इससे उनके पास पैसे भी आएंगे और उनकी स्किल्स भी बढ़ेंगी। अब वो सबको रूल्स बताता है और कहता है कि टैंग शैंग के अलावा कोई भी हिडन वेपन्स यूज नहीं करेगा क्योंकि ऐसा करने से वो खुद को भी चोट पहुंचा सकते हैं। और फिर उनसे कहता है कि तुम सभी को सिल्वर बैज हासिल करना होगा और जब तुम सिल्वर बैज हासिल करोगे सिर्फ तभी तुम यहाँ से ग्रेजुएट हो पाओगे।
अब ऑस्कर उनसे ये पूछता है कि क्योंकि उसकी और निंग रोंग रोंग की सोल पार असिस्टेंस ब्रांच की है तो वो भी लड़ाई करेंगे, जिस पर ग्रैंड मास्टर उसे मना कर देता है और फिर मास्टर उन सभी से अपनी आइडेंटिटी को छुपाने को कहता है। ग्रैंड मास्टर नहीं चाहता था कि वहाँ रिंग के अंदर वो इनकी आइडेंटिटी जाने और इस सबको बताने के बाद वो सब सोल एरिना की तरफ़ जाते हैं। वहाँ जाकर ग्रैंड मास्टर उन्हें गेम्स के रूल्स और टेक्निक समझाता है और अब वहाँ क्योंकि ड्यूअल मैच होने वाला है, इसलिए सब अपने अपने पार्टनर चुनने लगते हैं। निंग रोंग रोंग तैंगशैंग को अपना फाइटिंग पार्टनर चुनना चाहती थी, लेकिन तैंगशैंग और जीवू ने पहले ही टीम बना ली थी। मोटू निंग रोंग रोंग को अपने साथ लड़ने को पूछता है, जिस पर निंग रोंग रोंग मना कर देती है, क्योंकि उसे पता है कि मोटू लड़कियों पर हमेशा डोरे डालता रहता है। लेकिन ग्रैंड मास्टर निंग रोंग रोंग को मोटू की ही टीम में जाने को कहता है, क्योंकि मोटू की रैंक 28 थी और उससे लड़ने के लिए 29 रैंक से कम वाले बंदे ही आने वाले थे। लेकिन अगर वो कैट गर्ल के साथ टीम बनाएगी तो उसके साथ लड़ने के लिए बहुत हायर लेवल के बंदे आएँगे, जिस वजह से निंग रोंग रोंग हार जाएगी। अब ये सब सुनकर निंग रोंग रोंग दिमाग चलाती है और कैट गर्ल और वो फिर आपस में टीम बना लेते हैं, क्योंकि कैट गर्ल की भी रैंक मोटू के बराबर थी। अब ग्रैंड मास्टर फिर सबको मास्क देते हैं, जिसकी मदद से वो अपनी आइडेंटिटी छुपा सकेंगे। और फिर वो उन सभी को एक अलग निकनेम देते हैं। ये निकनेम उनकी एबिलिटीज से मैच खाते हैं, ताकि उनको खुद को इन नेम्स को याद करने में आसानी हो। अब फिर कंपटीशन स्टार्ट किया जाता है, जिसमें सबसे पहले तैंगशैंग और जीवू एक टीम बनाकर दूसरी टीम जिसका नाम कैट एंड माउस है, उससे लड़ाई करना शुरू करते हैं। कैट एंड माउस की जोड़ी बहुत ज़्यादा ताकतवर थी, लेकिन तैंगशैंग तो तैंगशैंग है। वो अपनी थर्ड स्पिरिट रिंग का यूज़ करते हुए स्पाइडर वेब से उसको फंसाने की कोशिश करता है, लेकिन माउस उसे काट देता है। अब जीवो और तैंगशैंग शानदार तरीके से उससे बाकी टेक्निक का यूज़ करके लड़ाई करते हैं और दोनों के बीच आइकॉनिक लेवल की फाइट होती है और फाइट के लास्ट में तैंगशैंग जीत जाता है और उसको विनर घोषित कर दिया जाता है। अब सेम वे में मिस्टर धाई और ऑस्कर भी लड़ाई करते हैं और वो भी आसानी से जीत जाते हैं। कैट गर्ल और निंग रोंग रोंग भी अपने मैच में जीत जाते हैं और अब सबकी टू वर्सेस टू वाली फाइट हो चुकी थी। श्रेक स्कूल से टू वर्सेस टू के फाइव मैच हुए थे, जिनमें से श्रेक स्कूल थ्री मैच जीत चुका है और ये बहुत अच्छा स्कोर है, जिस वजह से दीन बहुत खुश होते हैं। लेकिन अब ग्रैंड मास्टर उन्हें बताते हैं कि अब उनको मैं चुनौती दूँगा जो सबसे ज़्यादा खतरनाक है, उसका सामना करना है, क्योंकि अब तुम सब एक साथ रिंग में उतरकर ओपोनेंट से लड़ोगे और उन ओपोनेंट की लेवल यानी रैंक बहुत ज़्यादा हाई है। टैंग शैंग अब सेवन वर्सेस सेवन का जो मैच होने वाला है, उसका लीडर बनता है और सभी को अटैक प्लान्स बताता है और सभी ध्यान से उसकी बातों को सुनते हैं, क्योंकि अब जो मैच होने वाला है, वो उनके लिए बहुत ज़्यादा मायने रखेगा।
अब होस्ट दोनों टीम्स को रिंग के अंदर बुलाता है और ऑडियंस से उनको रूबरू कराता है। अपनी टीम का नाम श्रेक सेवन डेविस है और ओपोनेंट की टीम का नाम फ्रेंजी बैटल टीम है। फ्रेंजी बैटल टीम लगातार सात बार मैच जीत चुकी है और वो श्रेक स्कूल से लड़ने के लिए फुल कॉन्फिडेंट थी। अब सबका इंट्रोडक्शन हो जाने के बाद दोनों टीम होटल रूम में जाती हैं। वहाँ श्रेक स्कूल के बच्चे बैठे थे और वहीं अब फ्रेंजी टीम के लड़के भी आ जाते हैं और वो वहाँ आकर कैट गर्ल से बदतमीजी करने लगते हैं और फिर वो श्रेक स्कूल के बच्चों को धमकाते हैं और अब मिस्टर धाई को भी गुस्सा आ जाता है और दोनों में लड़ाई होने लगती है, जिसमें मिस्टर धाई एक ही बार में पीछे हट जाते हैं क्योंकि वो लड़का बहुत ज़्यादा ताकतवर था। अब ये देखकर जीवू को गुस्सा आ जाता है और जीवू उससे लड़ने जाती है, लेकिन टैंग शैंग उसे रोक लेता है और तभी वहाँ फ्रेंजी टीम बैटल का टीचर भी आ जाता है और वो उनकी लड़ाई को शांत कराता है और फिर श्रेक स्कूल के बच्चों को डराते हुए कहता है कि अगर ज़्यादा ही लड़ने का शौक है तो कल रिंग में लड़ना। और वैसे भी तुमको तो पता है कि जिनसे भी अभी तक इनकी फाइट हुई है, वो अभी तक या तो मारे गए हैं या फिर घायल हुए हैं। वो श्रेक स्कूल के बच्चों को डरा कर वहाँ से चला जाता है। अब उसके जाने के बाद ऑस्कर उन सबसे कहता है कि ये सब यहाँ प्लानिंग से आए थे और ये पहले से ही हमारा मनोबल तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब ऑस्कर ने पहली बार अपना दिमाग चलाया था, इसलिए सब हंसने भी लगते हैं। लेकिन अब वो समझ गए थे कि क्योंकि ये बस उनकी एक चाल थी जिससे हम उनसे बस डर जाएँ और हमारी परफॉर्मेंस आज के मैच में कम हो जाए। मिस्टर धाई उन सबको अब शांत रहने को कहते हैं और कहते हैं कि ऑस्कर और रॉन्ग रॉन्ग पीछे रहकर हमें असिस्ट करेंगे और उनकी सुरक्षा हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट होगी। अब वो सब रिंग की तरफ़ जाने लगते हैं और रास्ते में भी मिस्टर धाई और तांग शैंग उनको हराने का प्लान बनाते हैं। और फिर सब रिंग के अंदर आ जाते हैं और सब अपनी सोल पावर को निकालते हुए अपना इंट्रोडक्शन देते हैं और ये सीन बहुत आइकॉनिक लेवल का दिखाते हैं और ये सीन बहुत आइकॉनिक लेवल का दिखाई देता है और अब उनमें फाइट होने लगती है और फाइट में क्या हुआ ये हमें अगले वाले एपिसोड में पता चलेगा।